हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार, राधे राधे। जैसा कि आपको पता है कि जन्माष्टमी आने वाली है। जन्माष्टमी सभी भक्तों के लिए और हमारे लड्डू गोपाल के लिए बहुत ही बड़ा त्यौहार माना जाता है। लड्डू गोपाल के लिए इसलिए क्योंकि उनका जन्मदिन होता है तो हम बहुत ही अच्छी तरीके से मनाते हैं। तो देखिए, यहाँ जन्माष्टमी की शॉपिंग मैंने शुरू कर दी है। ये शॉपिंग मैंने वृंदावन से ली है और मैंने बहुत ही कम रेट में ये सारी चीज़ें ली हैं। तो यही वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने क्या-क्या लिया है और कितने रेट में लिया है। तो देखिए, सबसे पहले जन्माष्टमी के लिए मैंने कपड़ा लिया है। तो देखिए, यहाँ मैंने येलो कलर का कपड़ा लिया है। आपको यहाँ दिख रहा होगा कि इस पर ये मोर बना हुआ है। इसी तरीके से ये पूरे कपड़े पर मोर बना हुआ है। तो मैंने ठाकुर जी के हिसाब से जितना कपड़ा लगता है उतना लिया है। ये मैं आपको थोड़ा सा दिखा रही हूँ जिससे आपको समझ आ गया होगा। तो देखिए, इसके कॉम्बिनेशन में थोड़ा सा प्लेन भी मैच किया है क्योंकि मैं डिज़ाइनर बनाती हूँ, आपने भी देखा होगा। तो यहाँ मैंने तीन मीटर प्लेन लिया है। जब भी मैं पोशाक बनाऊँगी तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो यह है हमारा जन्माष्टमी पोशाक का कपड़ा। तो यह देखिए, हिंडोले जब सजाते हैं लड्डू गोपाल के जन्माष्टमी पे तो इस तरीके से खिलौने से सजाते हैं। तो इसमें दस जोड़ी हैं, दस जैसे दो तोते हैं, दो हाथी हैं, दो गाय हैं, दो घोड़े दिख रहे हैं आपको, सारी चीज़ें दो दो हैं। तो आपको ये सौ रुपये में कहीं नहीं मिल सकते। मैंने ये लिए हैं सौ रुपये के दस जोड़े। यहाँ मैंने दो हार लिए हैं हमारे राधा रानी और बिहारी जी के लिए। तो देखिए, यह आप हार सौ सौ रुपये में कहीं से नहीं ला सकते क्योंकि यह हार आपको इनका कलर दिख रहा होगा एकदम अलग और बहुत ही सुंदर है। यहाँ देखिए, मैंने लड्डू गोपाल के बाल लिए हैं। आप इनको बिना मुकुट के भी पहना सकती हैं। कर्ली हेयर हैं, बहुत ही सुंदर है। ये केवल मैंने साठ रुपये के लिए हैं। आप साठ रुपये में कहीं से इनको नहीं ले सकती हैं और इनको आप बिना मुकुट के भी पहना सकती हैं। ये मैंने राधा रानी के बाल लिए हैं, ये भी डेकोरेटिव बाल हैं। तो देखिए, ये केवल मैंने पचास रुपये के लिए हैं। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो मैं आपको एड्रेस बता दूंगी, लेकिन आप कहीं से भी इतनी सस्ती चीज़ें नहीं ला सकते। इसके बाद देखिए, मेरे यहाँ एक फाइबर के ठाकुर जी हैं, तो उनके मैं बाल नहीं लगाती थी, लेकिन इस बार अब मैं बाल लगाऊंगी। तो ये मैंने बाल लिए हैं, काफ़ी बड़े हैं, बारह इंची के। तो केवल मैंने ये सौ रुपये के लिए हैं और राधा रानी के बहुत ही सुंदर हैं जो मैंने डेढ़ सौ के लिए हैं। और मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ जिससे आपको समझ आ जाएंगे। तो ये देखिए, बड़े राधा रानी के बाल हैं। बड़ी राधा रानी के बाल मैंने इसलिए लिए हैं क्योंकि मैं उनके हमेशा चोटी लगाती थी, लेकिन जन्माष्टमी बहुत बड़ा त्यौहार है तो मैं लड्डू गोपाल के साथ राधा रानी को भी अच्छे से तैयार करती हूँ। अब ये है मेरा चंद्रिका का कलेक्शन। ये आप देख लीजिए चंद्रिका, ये चंद्रिका सारी हंड्रेड रुपये के अंदर है। वैसे तो मैं आपसे ये कहूँगी कि ये केवल अस्सी रुपये के अंदर हैं, कोई पचास, कोई साठ, कोई सत्तर, केवल सत्तर।
आप इस चंद्रिका को कहाँ आप ख़रीदते होंगे अगर राधा रानी जी हैं तो आप इसको कहीं से भी, मैं तो बहुत कम बता रही हूँ, तीन सौ रुपये से कम आप नहीं ला सकते। और इतनी फिनिशिंग है, इतनी फिनिशिंग है, ये देखिए, ये तो केवल पचास रुपये की है। तो देखिए मैंने ये इकट्ठी ले ली हैं क्योंकि राधाष्टमी भी है, जन्माष्टमी है, इसलिए मैंने थोड़ी सी इकट्ठी ले ली, मुझे सही रेट मिले। लेकिन मुझे लगा कि शायद इतनी सस्ती हमें कहीं नहीं मिलेंगी। ये देखिए पचास रुपये में आप कहीं से नहीं ला सकते। तो मैंने ये इतनी सारी चंद्रिका मेरे यहाँ काफ़ी राधा रानी है और साइज भी अलग है, तो मैंने इकट्ठी सबके लिए ले ली हैं। तो आप देखिए मैंने इतनी चंद्रिका और केवल सत्तर रुपये से ज़्यादा रेट किसी का नहीं है, पचास, साठ, सत्तर। तो देखिए ये इतनी मैंने चंद्रिका अपनी राधा रानी के लिए ली हैं वृंदावन से। ये मैंने एक नथ ले ली थी क्योंकि नथ मैं हमेशा ऑनलाइन मंगाती हूँ और ये नथ भी मैंने केवल तीस रुपये की ली है। ये भी आप कहीं से नहीं ला सकते तीस रुपये में। अब देखिए यहाँ मैंने बिहारी जी के लिए मोर पंख की कलंगी ली है। इनका रेट मुझे ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन ये सब मैंने पचास, पैंतीस, पचास, पैंतीस, पचास ऐसे तीस रुपये और इतनी सुंदर हैं क्योंकि मैंने एक बार पूछा था तो एक सौ बीस रुपये की यहाँ हाथरस में बताया था। तो हाथरस में तो बहुत महंगा है, ज़्यादातर एक सौ बीस ऐसे ही आती हैं, लेकिन ये सब मेरी देखिए पैंतीस, पचास, चालीस इस तरीके से हैं, पचास से ऊपर कोई भी नहीं है। तो देखिए ये ब्लू वाली कितनी सुंदर है। तो ये सब पचास के अंदर ही हैं, डेकोरेटिव वाली भी, और ये इस तरीके से बनी हुई है, ये भी पैंतीस की भी हैं। इसमें दो जो नग वाली हैं वो पचास की हैं, बाकी पे ये मैंने दो सेट लिए हैं। देखिए होलसेल की दुकान से लिया है तो इस पर रेट अगर आप एक पीस लेंगे तो 120 का है, लेकिन मैंने यहाँ काफ़ी सामान होलसेल के रेट पे लिया है। तो ये दो पीस मुझे पड़े हैं केवल सत्तर सत्तर रुपये के और बहुत ही हैवी हैं। अगर आप पहनाएंगे तो आपको एक सेट के बाद ज़रूरत नहीं होगी। तो ये देखिए, ये आप माथा पट्टी भी बना सकते हैं, कमर चैन भी बना सकते हैं, पायल भी बना सकते हैं। ये केवल मैंने दो इसलिए ले ली क्योंकि मुझे अच्छी लगी और केवल दस दस रुपये की थी, तो मैंने यहाँ पर दो ले ली और कलर सेम थे, नहीं मैं और भी ले लेती। तो दस दस रुपये में ये भी आपको कहीं नहीं मिलेंगी। आप राधा रानी के माथे पर भी इसे सेट कर सकती हैं। मैं इसे सेट करूँगी तब आपको दिखाऊँगी। तो ये देखिए ये ऊपर वाली चंद्रिका है। तो यहाँ देखिए ये चंद्रिका केवल मैंने पचास रुपये की ली है। पहले मुझे पता नहीं था होलसेल में इतना अच्छा मिलता है। पहले मैंने ये ढाई सौ की ली थी, लेकिन इस बार मैंने पचास की। ये देखिए राधा रानी की अलग तरीके की बिंदी और नथली है। ये बिंदी देखिए आपको दिखाती हूँ कितनी सुंदर है। ये केवल मैंने पंद्रह रुपये का एक पीस लिया है। तो मैंने लड्डू गोपाल और कान्हा जी के लिए एक सा लिया है। इस बार कुछ अलग पहनाती हूँ।
तो देखिए ये और ये जो नथ हैं हम आराम से तीस पैंतीस रुपए की तो लाते होंगे, वैसे तो ज़्यादा की, लेकिन ये नथ सारी मैंने दस दस रुपए की मैंने छः ली थी, पचास रुपये में छः दी थी उनने मुझे। ये मैंने बेसर ली है, ये ये भी केवल दस रुपये की है। ये मैंने तितली इसलिए ले ली है, ये भी दस दस रुपये की हैं कि कभी जब मैं कान्हा जी को सजाती हूँ तो उनके हाथ पे या मुकुट में इस तरीके से बटरफ्लाई भी सजा देती हूँ, बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैंने चंदन की लकड़ी ली है क्योंकि गर्मियाँ हैं तो प्योर चंदन मुझे वृंदावन में मिल गया था तो ये मैंने वहाँ से ले लिया। ये सब उनने चिपकाने के लिए मुझे अलग से दिया है, इसके पैसे नहीं लिए। एक मैंने लिया उनसे दीपक। यहाँ देखिए, यहाँ मैंने दीपक लिया, जन्माष्टमी को सब कुछ नया होता है हमारे यहाँ। और यहाँ मैंने एक ली थी घंटी। मैंने एक बहुत अच्छा टिफ़िन भी लिया था, पता नहीं मैं उसे रख के भूल गई हूँ, मुझे मिल ही नहीं रहा है। बहुत ही सुंदर है, मिलेगा तो मैं वीडियो शेयर ज़रूर करूँगी। तो देखिए, यहाँ मैंने दीपक और एक घंटी भी ली है। अब ये देखिए, ये मुकुट कितना सुंदर है, कुछ अलग था तो मैंने इसको भी ले लिया। ये केवल पचास रुपये का है। आप इसमें मोर पंख कलंगी लगा के बहुत ही सुंदर बना सकती हैं, जैसे मैं बनाऊंगी। तो ये मैंने एक मोर पंख का मुकुट भी ले लिया है यहाँ पर। इसके बाद देखिए, ये कलंगी रह गई है, ये पैंतीस रुपये की है। वैसे तो मिलेगी नहीं आपको, आप ट्राई कर लेना। अगर आप कहेंगे तो मैं एड्रेस आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगी। इसके बाद देखिए, यह है राधा रानी की चंद्रिका जो हम टीके के ऊपर लगाती हैं। ये केवल है पैंतीस पैंतीस रुपये की, जो मैंने दो लिए हैं। दो मैंने इसलिए ली कि मेरे यहाँ काफ़ी राधा रानी है, लेकिन जो दो के आ सकती थी मैंने उनके लिए ले ली हैं। बाकी बड़ी छोटी हैं उनके लिए भी मैं शॉपिंग करूँगी, तो नेक्स्ट वीडियो और डालूँगी अभी मैं। देखिए ये है, आपने देखा होगा, ये फाउंटेन है, कमल के फूल की डिज़ाइन है। इसमें नीचे प्लास्टिक है, ऊपर एक फ्लावर लगा है, मोटर लगी है और इसमें देखिए ये यहाँ पर फुब्बारा भी लगा हुआ है। तो मैं आपको बता दूं, इसको मैं काफ़ी टाइम से लेना चाह रही थी, लेकिन ये हाथरस में तो साढ़े सात सौ का था। वृंदावन में भी मैंने काफ़ी जगह पूछा, बहुत जगह पूछा, साढ़े सात सौ, आठ सौ का था। तो मुझे शायद इसके रेट ज़्यादा लगे, इसलिए मैंने इसको नहीं लिया। तो मैंने होलसेल का जब सामान उनके यहाँ ख़रीदा तो मैंने उनसे पूछा तो ये उनके यहाँ केवल साढ़े चार सौ रुपये का था, तो मैंने इसको ले लिया। आप लेना चाहते हैं तो बताएं। ये देखिए, ये है हमारा छोटा सा फ़िल्टर। इसको भी मैं बहुत टाइम से ढूंढ रही थी, लेकिन मैं मैंने काफ़ी ऐप पर इसको सर्च किया तो वहाँ चार सौ, पाँच सौ, सात सौ हर जगह इस इतने रेट हाई थे, तो फिर मैंने इसको नहीं लिया। अब मैं वहाँ से लाई हूँ तो ये केवल दो सौ रुपये का है। और देखिए ये इसमें कुछ भी डुप्लीकेट नहीं है। देखिए यहाँ इसके साथ एक गिलास भी दिया है और इस बोतल में हम पानी भर सकते हैं डेली ठाकुर जी के लिए। आप शुद्ध जल ताज़ा भरें और देखिए इस तरीके से पानी निकाल कर हम ठाकुर जी को पिला भी सकते हैं। ऊपर से बोतल खुल के पानी भी चला जाएगा और जो इसमें नल लगा हुआ है, इसे आप दबाएँगे तो वैसे जैसे फ़िल्टर में से निकलता है, वैसे ही इसमें से भी पानी निकलेगा। तो देखिए ये कितना सुंदर है। इसको मैं बहुत टाइम से हर जगह सर्च कर रही थी, काफ़ी महंगा था, लेकिन ये भी मुझको दो सौ रुपये में मिल गया। तो ये मैंने ले लिया। इसके बाद देखिए इतनी सारी शॉपिंग कम रेट में मैंने वृंदावन से की है, जो जन्माष्टमी की है। बहुत ही कम रेट में मुझे ये सारी चीज़ें मिल गई क्योंकि मैंने जन्माष्टमी की शॉपिंग शुरू कर दी है। अभी मैंने इतना ख़रीदा है, आगे मैं जो भी जन्माष्टमी के लिए ख़रीदूँगी उसकी भी वीडियो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। अगर आप भी इतने कम रेटों में लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको एड्रेस बता दूँगी। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। इस तरीके की वीडियो और श्रृंगार की वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी।